थर्ड कैटेगरी जो आती है Connective Tissue में वो है Dense Connective Tissue. अब Dense Connective Tissue में भी हमारे पास दो हैं, लिगामेंट एंड टेंडन्स। अब लिगामेंट क्या होता है? तो tissues which connects two bones. देखिए जो दो अलग-अलग हड्डियों को जो चीज़ ज्वाइन करती है, जैसे ये एक हड्डी है, ये मान लीजिए घुटना मान लीजिए आप पाँव का, ठीक है ना, नी है, तो ये अपर जो थाई वाली हड्डी है और ये नीचे घुटने से नीचे की हड्डी है, अभी दो अलग-अलग हड्डियां हैं। अब इनको ज्वाइन कैसे करेंगे? तो ये इससे ये ज्वाइन, इससे इसकी हेल्प से, लिगामेंट की हेल्प से इनको हम क्या करते हैं, ज्वाइन करते हैं। तो ये आपका क्या है, लिगामेंट है, ठीक है ना, ये वाला स्ट्रक्चर, इसकी हेल्प से दोनों हड्डियां आपस में जुड़ी हुई हैं एक तरीके से। तो tissue which connects two bones, जो दो बोन्स को आपस में कनेक्ट करे। फाइब्रस Connective Tissue, तो एक तरीके से फाइबर है, contains collagen fibres and elastic protein. तो कोलेजन फाइबर और इलास्टिक प्रोटीन होता है। देखा होगा अपने घुटनों के बल बैठ जाते हैं, खड़े हो जाते हैं, तो इसका मतलब इसमें खिंचाव आता है कि नहीं आता, ठीक है। तो इस एक तरीके से कैसी है ये, इलास्टिक है ये, ठीक है ना, तो इलास्टिक होती है, इलास्टिक प्रोटीन से बनी है। कंसिडरेबली स्ट्रॉन्ग, काफ़ी मजबूत होती है, इलास्टिक टिश्यू होते हैं, लिटिल एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स। ऐसे टेंडन्स क्या होते हैं? तो tissues which connects bones to muscles. अब हड्डियां जो है मसल्स के साथ जैसे कनेक्शन बनाती हैं, जैसे ये तो बोन है और ये हमारी मसल है, ठीक है ना, ये मसल है, तो हड्डियां मसल के साथ देखिए चिपकी रहती है एकदम, तो ये किसकी हेल्प से चिपकती है, ये टेंडन है, ठीक है ना, ये तो ये क्या है हमारा टेंडन, यानी कि ये किसके बीच में बॉन्ड बना रहे हैं, बोन्स और मसल्स के बीच में। और लिगामेंट किसके बीच में बनाती है, it connects two bones, दो हड्डियों के बीच में, और टेंडन हड्डी और मसल के बीच में जो कनेक्शन बनाती है। तो ये भी कैसी है, फाइब्रस Connective Tissue है, contains mostly collagen fibres, good strength, अच्छी स्ट्रेंथ होती है, और लिमिटेड फ्लेक्सिबिलिटी, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी बहुत कम होती है। क्यों? क्योंकि हड्डी के साथ बिल्कुल टाइटली चिपकी रहती है। अगर ये फ्लेक्सिबल होगी तो ये खिसकने लग जाएगी हड्डी के ऊपर, लेकिन ये खिसकती नहीं है, बिल्कुल टाइटली पैक्ड रहती है, ठीक है ना। तो फ्लेक्सिबिलिटी इस, इसका मतलब ये नहीं कि होती नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी होती है, लेकिन बहुत ही लिमिटेड फ्लेक्सिबिलिटी होती है, जबकि लिगामेंट के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें जब अपन बैठते हैं घुटनों के बल तो काफ़ी स्ट्रेस आता है इसके ऊपर, ठीक है ना, काफ़ी स्ट्रेस आता है, तो उस स्ट्रेस की वजह से खींच, खींच, इसमें खिंचाव पैदा होता है, ठीक है ना। तो इसके अंदर क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा इलास्टिसिटी होती है, तो फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है। फोर्थ कैटेगरी जो हमारे पास आती है Connective Tissue में वो है Loose Connective Tissue. अब Loose Connective Tissue में पहली कैटेगरी कौन सी है, एरोलर। अब एरोलर क्या होता है, they are loose connective tissues, ठीक है ना, Loose Connective Tissues हैं, cells are widely dispersed in extra cellular matrix. तो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंदर जो सेल है वो पूरे फैले रहते हैं, डिस्पर्स्ड मतलब एक पूरे तरीके से फैले रहते हैं।
कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है इसके main? Loosely organised fibres, abundant blood vessels, बहुत ज़्यादा ब्लड वेसल्स होती हैं। अब ब्लड वेसल्स ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस, न्यूट्रिएंट्स, उन सब का एक्सचेंज बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। तो abundant blood vessels, N F M T space, काफ़ी एम्प्टी स्पेस भी काफ़ी होती है इसके अंदर। अब इसका काम क्या है? तो बाइंड स्किन टू मसल्स, अब स्किन को मसल के साथ बाइंड करती है। देखिए हम हर चीज़ को स्टेप वाइज स्टेप कर रहे हैं। दो हड्डियों के बीच में ज्वाइन हमने किया, दो हड्डियों के बीच में हमने ज्वाइन किया, ठीक है ना, लिगामेंट से। फिर हड्डी और मसल के बीच में हमने ज्वाइंट किया टेंडन से। फिर मसल और स्किन के बीच में हम ज्वाइंट करेंगे किससे? एरो, एरोलर से, ठीक है ना। तो इस तरीके से पूरा एक सिस्टम बना हुआ है। तो बाइंड करती है स्किन टू मसल्स, जो आउटर जो स्किन होती है हमारी बॉडी की वो उस मसल के साथ चिपकी रहती है, ठीक है ना, उसके साथ बॉन्डिंग बनाती है। Fill space inside organs and helps them in place. और जितने भी हमारी बॉडी के अंदर ऑर्गन्स हैं, जैसे स्टमक हो गया, लीवर हो गया, किडनी हो गई, तो जितने भी ऑर्गन्स हैं ये इन ऑर्गन्स को अपनी ही जगह पे ये क्या करती है, प्लेस करके रखती है, मतलब ताकि ये अपनी जगह से इधर उधर हिले डुले नहीं, ठीक है ना। तो उनको अपनी जगह पे होल्ड करके रखती है ये, तो उनको भी एक कवरिंग देती है, ठीक है ना। और इसमें साथ ही साथ रिपेयर टिश्यूज़ भी होते हैं, अगर मान लीजिए कोई चोट लग जाए, कुछ लग जाए, तो उन टिश्यूज़ को जैसे रिपेयर करना है तो वो मैकेनिज्म भी इसके अंदर होता है। कहाँ पाया जाता है मेनली? तो space between skin and muscles, skin और मसल्स के बीच की जो स्पेस है वहाँ पाया जाएगा, ठीक है ना। Surrounds blood vessels and nerves, तो किससे सराउंडेड होती हैं ये? ब्लड वेसल्स और नर्व्स टिश्यूज, इनसे सराउंडेड होती हैं। और बोन मैरो, बोन मैरो के अंदर पाया जाता है। अब बोन मैरो क्या होता है? तो ये हड्डियों के अंदर जो फ्लूइड होता है, the fatty network of connective tissues that fills the cavities of bones. Cavities बोले तो जो खाली स्पेस होती है, हड्डियों के अंदर एक खाली स्पेस होती है, ठीक है ना। हड्डी जो होती है अंदर से होलो होती है और उस होलो पार्ट के अंदर जो है हमारा एक लिक्विड भरा रहता है, ठीक है ना। उस लिक्विड के अंदर हमारे क्या होते हैं, कनेक्टिव टिश्यूज़, जैसे कि न्यूरल नेटवर्क होता है, बोन मैरो होता है, ठीक है ना। तो ये सब उसके अंदर रहते हैं। बोन मैरो बोले तो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा एक फ्लूइड होता है, बहुत ज़्यादा, मतलब दुनिया में इससे ज़्यादा लुब्रिकेंट, मतलब इतना मतलब चिपचिपा पदार्थ है नहीं कोई, मतलब इतना ज़्यादा चिपचिपा होता है वो, मतलब चिपचिपा इन द सेंस कि उसके अंदर आ, मतलब एक तरीके से बहुत ही बढ़िया लुब्रिकेंट का काम करता है, ठीक है ना, जिससे फ्लेक्सिबिलिटी आती है बॉडी के अंदर, ठीक है ना। अब होता क्या है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है आदमी की तो ये फ्लूइड जो होता है ये बनना बंद हो जाता है, और जो ऑलरेडी जो फ्लूइड बन चुका होता है वो उम्र के साथ साथ धीरे धीरे क्या करता है, सूखने लगता है, ठीक है ना, कम होने लगता है। तो देखा होगा जो बूढ़े लोग होते हैं, एज्ड पर्सन्स होते हैं, उनके घुटनों में दर्द रहना शुरू हो जाता है, या जब वो उठते बैठते हैं तो उनके घुटनों में से आवाज़ आती है। क्यों? क्योंकि ये फ्लूइड जो है उनकी बॉडी से सूखने लगता है। तो जो जॉइंट्स होते हैं उन जॉइंट्स के बीच में जब ये फ्लूइड सूख जाएगा तो उससे होगा क्या, जो मूवमेंट है वो उसमें दिक्कत आएगी। आप इसको ऐसे समझिए जैसे साइकिल है, साइकिल में अपन ग्रीस लगाते हैं ना तो वो स्मूथली चलती है, लेकिन धीरे धीरे अगर वो ग्रीस हम लगाना छोड़ दें और उसको बार बार पानी डालें वहाँ पे तो उसमें जंग आ जाएगा। तो जब जंग आता है, रेस्टिंग जब आती है, तो वहाँ पे अपने को क्या होता है, उसमें आवाज़ आने लग जाती है। दूसरा, उसको चलाने में ज़्यादा जोर आता है। तो सेम वही काम यहाँ पे है, ठीक है ना। तो बोन मैरो का काम यही होता है कि वो इतना ज़्यादा चिपचिपा फ्लूइड होता है जिस वजह से ये मसल्स जो हैं, ये बोन्स जो हैं ईजिली एक दूसरे के साथ मूव करती रहती हैं, और एक उम्र के बाद ये धीरे धीरे कम होने लगती है चीज़ें, ठीक है ना। तो वो घुटनों का दर्द और वो सब शुरू हो जाता है फिर ओल्ड एज में। स्ट्रक्चर क्या है इसका? एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स, तो फ्लूइड मैट्रिक्स है, प्रोटीन से बनी हुई है, made up of proteins. Cells embedded in matrix, कौन कौन से सेल होते हैं? तो many types of cells are present, काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के सेल्स इसमें होते हैं। वाइडली डिस्पर्स्ड आर फाइब्रोब्लास्ट, तो मेनली जो सेल्स होते हैं वो सबसे ज़्यादा कौन से पाए जाते हैं? फाइब्रोब्लास्ट इसमें सबसे ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना। तो ये देखिए मैट्रिक्स है, पूरा पैटर्न है, इस मैट्रिक्स के अंदर ये आपके सेल्स हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। और ये जो है, ये जो आपको थ्रेड लाइक दिख रहा है, ये क्या आपका इलास्टिक फाइबर्स हैं, ये सब। Cells are generally connected by ground substance made of collagen and elastic fibres. तो जो सेल्स हैं वो किससे जनरली ग्राउंड सब्सटेंस से कनेक्ट होते हैं, जैसे कि कोलेजन और इलास्टिक फाइबर से वो जुड़े रहते हैं, ठीक है ना। इलास्टिक फाइबर्स और कोलेजन फाइबर से वो सब जुड़े रहते हैं आपस में, ठीक है ना। तो ये सब। नेक्स्ट कैटेगरी जो आती है Loose Connective Tissue में, वो तो है एडिपोज। एडिपोज क्या करता है? Connective Tissue है which mainly acts as fat storage sites. अब ये क्या करता है? फैट को स्टोर करने का काम करता है। पर्पस क्या है इसका? Provides insulation from heat and cold, यानी कि जब हम देखा होगा आपने, जब हम एक्सेस गर्मियों के दिनों में बाहर निकलते हैं, ठीक है ना, तो उस एक्सेस हीट से हमें बचाता है। मतलब हमारी बॉडी के अंदर स्वेटिंग आने लग जाएगी, हमारी बॉडी को ठंडा रखने की कोशिश करेगा, तो उससे एक्सेस हीट से हमें बचाता है। ऐसे ही जब बहुत ज़्यादा ठंड में हम चले जाएं तो वहाँ पे हमारी बॉडी को वार्म रखने की कोशिश करता है, तो उससे हमें बचाता है, ठीक है ना। तो इसका पर्पस यही है। तो फैट को स्टोर करता है और उस फैट की हेल्प से ही हम एक्सेस हीट और एक्सेस कोल्ड से बचे रहते हैं, ठीक है ना। Provides protective padding to organs, और जितने भी हमारी बॉडी के अंदर ऑर्गन्स हैं उनको एक प्रोटेक्टिव पैडिंग देता है, मतलब कुशन टाइप का प्रोवाइड करता है, ताकि अगर उसमें हलचल भी हो तो वो इधर उधर कहीं ज़्यादा हिले डुले नहीं, ठीक है ना, कुशन सा प्रोवाइड करेगा।
जैसे आपने देखा होगा टीवी जब आता है डब्बे में पैक होके तो उसमें थर्माकोल लगे रहता है साइड में। क्यों लगे रहता है? ताकि अगर टीवी अगर मान लीजिए हिले डुले ट्रांसपोर्टेशन के दौरान तो उस पर ज़्यादा असर ना पड़े, ठीक है ना। तो सेम काम इसमें ही है। तो एक तरीके से पैडिंग प्रोवाइड करता है, कुशन टाइप का एक प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन देता है ये भी। Reserves lipids which can be utilised as energy when needed. अब क्योंकि मैंने कहा था फैट स्टोर करता है तो एक तरीके से क्या ये एनर्जी स्टोर कर रहा है, ठीक है ना, एनर्जी स्टोर कर रहा है और जब भी हमें ज़रूरत पड़ेगी उस एनर्जी को यूटिलाइज कर लिया जाएगा। कहाँ पाया जाता है? बोन मैरो के अंदर, ब्रेस्ट टिश्यूज और बिलो स्किन, ठीक है, तीन तीन लोकेशन पे पाया जाता है। स्ट्रक्चर क्या है इसका? एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स इसकी कोई है नहीं। अब मैं बोलता हूँ कि जब एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स नहीं है इसका मतलब इसका कोई पैटर्न नहीं है, क्योंकि एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स क्या प्रोवाइड करता है? एक पैटर्न प्रोवाइड करता है, तो इसका कोई पैटर्न नहीं है। सेल्स क्या होते हैं इसमें, कौन कौन से सेल्स कैरी करता है ये? तो many types of cells are present, most abundant are adipocytes. तो सबसे ज़्यादा, काफ़ी अलग अलग टाइप के सेल्स हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं अबंडेंट क्वांटिटी में जो है वो कौन से हैं? एडि एडिपोसाइट्स, ठीक है ना। तो ये एडिपोसाइट्स का एक ये देखिए डायग्राम है आपकी टेक्स्ट बुक का यही है, ठीक है। तो cells are filled with fat globules, ठीक है ना। तो जो सेल्स होते हैं वो फैट ग्लोब्यूल से फिल्ड रहते हैं, ठीक है ना, फैट उसमें स्टोर्ड रहता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? फैट ग्लोब्यूल्स बोलते हैं।